तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए सक्सेसफुली यहाँ पे सारी कोडिंग रन हो रही है। इसका मतलब ये टूल आपकी हंड्रेड परसेंट वर्क कर रही है। ये देखिए फॉर्मेट ओके, ये देखिए ये आपका, ये देखिए अनलॉकिंग इसमें डन हो चुकी है।
शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर से आपको कोई भी बॉक्स डोंगल परचेज़ करना हो, हार्डवेयर टूल परचेज़ करना हो, एक्टिवेशन कराना हो या फिर केबल परचेज़ करना हो तो आप मेरी वेबसाइट को विज़िट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बिल्कुल चीप रेट में सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे और यहाँ पे डिलीवरी आपकी फ्री है। तो ज़रूर विज़िट करिएगा एक बार Sahil GSM tool website.
Hey, what's up guys, this is Sahil and you watching Sahil Tech. So guys, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आऊँ अल सबाबी टूल। तो गाइस ये टूल बिल्कुल लेटेस्ट मार्केट में लॉन्च हुई है, जो कि आपकी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसको आपको कोई चार्ज देना नहीं पड़ेगा, आपको फ्री आपको इसे यूज़ कर सकते हैं। इसमें गाइस आपको Iphone की सपोर्ट मिलेगी, एम टी के फ़ोन की सपोर्ट मिलेगी, Qualcomm और Huawei. अभी इसका अपडेट आएगा, इसमें आपका Qualcomm और Huawei का भी अपडेट आ जाएगा। तो गाइस अभी आपको अच्छे खासे फीचर मिलते हैं जो आप फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कैसे इसे डाउनलोड करना है, कैसे इंस्टॉल करना है और किस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं, कैसे अनलॉकिंग करना है, कैसे कोई फ़ोन को आप अनलॉक कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ एक क्लिक पे, और इसमें आपका सेफ मोड वर्क करता है कि नहीं वर्क करता है, इस वीडियो में आपको पूरा समझाऊंगा। तो गाइस आपको इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक ज़रूर देखना है। और गाइस वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड कलर के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लिए और ये साथ में बेल आइकन प्रेस कर दिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। और फ्रेंड आपको ये वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक कर दिएगा। और गाइस इस वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। और ये टूल आपकी बिल्कुल वर्किंग टूल है। और गाइस इसके आगे मैं आपको और भी अच्छी अच्छी टूल दूंगा। तो गाइस इस वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है। तो गाइस मैं आपको डाउनलोड करने का तरीका बता देता हूँ किस तरीके से आपको डाउनलोड करना है, कोई भी टूल आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि बहुत से लोगों को प्रॉब्लम आती है डाउनलोड करने में। सबसे पहले आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ जाना है, यहाँ पे शो मोर पे आपको क्लिक कर देना है। शो मोर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ये देखिए डाउनलोड लिंक मिल जाएगी, उसके नीचे आपको डाउनलोड करने का तरीका बताया गया है। अगर से आपको डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम आती है इस लिंक पे क्लिक करने के बाद, तो आप यहाँ पे से इस वीडियो को देख लीजिएगा, इसमें पूरा तरीका बताया है किस तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब गाइस मैं आपको यहाँ पे इंस्टॉलेशन का प्रोसेस बता देता हूँ किस तरीके से आपको इंस्टॉलेशन करना है। यहाँ पे सबसे पहले आपको जिप फाइल मिलेगी। जिप फाइल को आपको एक्सट्रैक्ट करने से पहले आपका एंटीवायरस डिसेबल होना चाहिए। जो भी आप विंडो यूज़ कर रहे हैं आपको उसका एंटीवायरस डिसेबल कर देना है। इसके बाद आपको सिंपल इसे एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट करने के लिए आप सेवन जिप यूज़ कर सकते हैं या विनरार यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैं विनरार से एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। एक्सट्रैक्ट होने के बाद ये फोल्डर आपको मिलेगा। इस फोल्डर को ओपन करने के बाद यहाँ पे से आपको इसे ओपन करना है और यहाँ पे से एक और आपको जिप फाइल मिलेगी, इसे भी आपको एक्सट्रैक्ट करना है। ये दो बार एक आपको जिप फाइल इस वजह से दी गई है ताकि आपकी फ़ाइल करप्ट ना हो। यहाँ पे से ये देखिए ये फोल्डर ओपन करने के बाद आपको सिंपल सेटअप मिलेगा। आपको ये देखिए ये आपको एक सेटअप मिल जाएगा, इसको डबल क्लिक करके आपको रन कर देना है।
यहाँ पे येस पे क्लिक कर देना है आपको। ये देखिए आपका टूल रन हो रही है। अब इसके बाद यहाँ पे I accept agreement पे क्लिक करके यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, नेक्स्ट, और यहाँ पे क्रिएट डेस्कटॉप शॉर्टकट। इसके बाद आपको इंस्टॉल कर लेना है। अब गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टूल यहाँ पे से इंस्टॉल हो रही है। अब हम लोग यहाँ पे थोड़ा वेट कर लेते हैं ताकि ये टूल इंस्टॉल हो जाए। इंस्टॉलेशन में आपका ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, थोड़ा टाइम लगेगा। यहाँ पे से आपकी ये ज़्यादा बड़ी टूल नहीं है, यहाँ पे से आपको अच्छे खासे लेकिन फीचर इसमें मिलते हैं। अल सबाबी मल्टी टूल वर्जन 5.1। तो गाइस इसका लेटेस्ट वर्जन भी एक और आ चुका है जिसका वर्जन है 5.5.5, इसी तरीके से कुछ वर्जन है, उसका अपडेट भी आ चुका है। इसी में आपका अपडेट हो जाएगा। यहाँ पे से आपका 5.1 वर्जन है, इसमें आप जब इंस्टॉल कर लेंगे तो आपका अपडेट करने को बोलेगा, तो आपको वो वर्जन इंस्टॉल कर लेना है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा इंस्टॉलेशन के प्रोसेस में वो भी आएगा। तो अब गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं तो अब गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद मैं फिनिश पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये शॉर्टकट आ चुका है। शॉर्टकट को हम लोग डबल क्लिक करके रन कर देते हैं। अब गाइस यहाँ पे आपको ये टूल इस तरीके के देखने को मिलेगी। यहाँ पे से आपको यूज़र नेम और पासवर्ड इसमें ऑटोमेटिकली ले लेगा। इसके बाद सिंपल आपको लॉगिन पे क्लिक करने से पहले आपका इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए। इंटरनेट कनेक्ट नहीं है तो उसे कनेक्ट कर लिएगा, उसके बाद लॉगिन करेंगे तब आपका लॉगिन होगा, क्योंकि यहाँ पे से अपडेट करने को भी बोलेगी ये टूल। यहाँ पे से एक एरर आएगा आप में। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका वर्जन 5.4.4 वर्जन है जो कि लेटेस्ट आया है, रिलीज़ हुआ है। मैंने आपको बोला था 5.5.5, लेकिन मुझे ध्यान नहीं था, लेकिन इसका वर्जन 5.4.4 है। इसका वर्जन आपको अपडेट कर लेना है। येस पे क्लिक करेंगे तो आपका अपडेट होना शुरू हो जाएगा। आपका इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए इसके लिए। अब यहाँ पे से ये लोडिंग लेगा, यहाँ पे से पूरा यहाँ पे से ये इंस्टॉल कर देगा। ये देखिए इंस्टॉल, ये देखिए डाउनलोड हो रहा है। ये लेटेस्ट वर्जन जो इसका आया है वो यहाँ पे से डाउनलोड हो जाएगा। फिर उसके बाद आप इसे रन कर सकते हैं। गाइस वीडियो को हम लोग थोड़ा स्किप कर देते हैं ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। यहाँ पे से ये डाउनलोड होने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो गाइस अगर से ये आपकी टूल डायरेक्ट ओपन ना हो तो आपको क्या करना है, ये यहाँ पे मैं इसे कट कर देता हूँ। डायरेक्ट फिर से आपको रन करना है तो आपकी ये अपडेट हो जाएगी और ओपन हो जाएगी।
यहाँ पे से ये अपडेट तो हो ही चुकी है, अब यहाँ पे से आपकी ये डायरेक्ट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे मैं फिर से आपको रन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे लॉगिन पे मैंने क्लिक किया, अब ये अपडेट है अल सबाबी जीएसएम इजिप्ट। यहाँ पे से ये देखिए अपडेट हो चुकी है, तो यहाँ पे से पूरी लोडिंग ले ली इसने। अब यहाँ पे ये डायरेक्ट ओपन हो जाएगी। एक बार खाली आपको अपडेट करना है five point four point four version, जो कि अपडेट हो जाएगा। उसके बाद आपकी ये टूल डायरेक्ट ओपन हो जाएगी। तो अब गाइस हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे मेरी टूल ओपन हो चुकी है अल सबाबी टूल। इसमें अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे क्या क्या हम लोग को फीचर मिलते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए सबसे पहले आपको फीचर मिलता है Iphone के लिए, यहाँ पे एप्पल के लिए। ये देखिए एप्पल के जो फ़ोन आते हैं उसके लिए आपको यहाँ पे सपोर्ट मिलेगी। ये आपको पूरा टैब दिया गया है। ये आपका अभी यहाँ पे से लेटेस्ट टूल मार्केट में लॉन्च हुई है। इसमें आपका एप्पल का सबसे पहले आपको टैब मिलेगा। इसमें एप्पल में हम लोग देख लेते हैं क्या क्या फीचर दिए हुए हैं। यहाँ पे गाइस सबसे पहले हम लोग देखेंगे, अगर से इसमें फीचर में आएंगे, यहाँ पे आपको बाईपास कर सकते हैं आप। अगर आई क्लाउड आपके फ़ोन में लगा है तो आई क्लाउड आप बाईपास कर सकते हैं। जेल ब्रेक अगर यहाँ पे से आपका नहीं है तब भी आप एम डी एम लॉक यहाँ पे से कर सकते हैं, बाईपास कर सकते हैं। और भी आपको यहाँ पे से नो सिग्नल वाला यहाँ पे से आप बाईपास कर सकते हैं। फ़ोन में आपका सिग्नल नहीं आएगा लेकिन आपका आई क्लाउड रिमूव हो जाएगा। और यहाँ पे पासकोड का यहाँ पे से आपका दिया हुआ है, पासकोड का यहाँ पे कर सकते हैं। और यहाँ पे से आपके ये देखिए कुछ फीचर यहाँ पे से आपका पेड है जो कि आपका ऑनलाइन सर्विस में जाता है, तो यहाँ पे ये पेड दिया हुआ है, लेकिन और सब फीचर आपके यहाँ पे फ्री हैं। अब इसके बाद यहाँ पे हम लोग टूल में आएंगे। टूल में आपको ये देखिए टूल में अच्छे खासे फीचर मिलते हैं। यहाँ पे से रिस्टोर बेस, बेस बैंड कर सकते हैं, डिसेबल बेस बैंड कर सकते हैं यहाँ पे से। और यहाँ पे से आपको फेक आईओएस वाला प्रॉब्लम आती है वो भी आप फिक्स कर सकते हैं। और इसके बाद अब हम लोग यहाँ पे से देख लेते हैं एम टी के टैब में। जैसे आपने गाइस ये यहाँ पे से आपने देखा होगा एम टी के की बहुत सारी टूल आ रही हैं, लेकिन इसमें आपका यहाँ पे सब कुछ एक जगह पे दिया हुआ है। यहाँ पे से एक फ़ीचर इसमें बहुत अच्छा है, यहाँ पे ऑटो पे सिलेक्ट करके आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे से simple format plus F R P remove पे क्लिक करना है, आपका एफ आर पी लॉक और यहाँ पे से फॉर्मेट भी हो जाएगा। तो सिंपल आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है, अपने फ़ोन को वॉल्यूम प्लस माइनस होल्ड करके आपको अपने फ़ोन को कनेक्ट करना है, तो आपका फ़ोन फॉर्मेट हो जाएगा। इसमें आपको एफ आर पी रिमूव करना है, एफ आर पी भी आपका खाली हो जाएगा। ये देखिए एफ आर पी सैमसंग का एफ आर पी इसमें रिमूव हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे से हम लोग देखते हैं ये यहाँ पे से सेव मोड भी इसमें यहाँ पे लेटेस्ट आया है। ये देखिए सेव मोड यहाँ पे से फॉर्मेट सेव मोड में कर सकते हैं। इसमें आपका जो भी डेटा है वो आपका डिलीट नहीं होगा, आप रिमूव कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे से हम लोग देख लेते हैं मॉडल वाइज। यहाँ पे से मॉडल वाइज ओप्पो में वही सब आपको मॉडल्स मिल जाएंगे जितने एम टी के के यहाँ पे से क्रैक हो चुके हैं। और यहाँ पे सैमसंग के आपको मिल जाएंगे। सैमसंग में ये देखिए ये सब मॉडल आपको देखने को मिलेंगे।
ऐसे ही यहाँ पे सारी ब्रांड में आपको मिल जाएंगे। तो गाइस ये एम टी के की ये, ये टूल है एम टी के और Qualcomm, Huawei और एंड्रॉयड के लिए। अभी ये मार्केट में लेटेस्ट लॉन्च हुई है ये आपकी। यहाँ पे से एम टी, यहाँ पे से आपको अभी Iphone और यहाँ पे से एम टी के का दिया गया है। दो चीज़ें आप इसमें अभी यहाँ पे से टैब दिए गए हैं। आगे आने वाले अपडेट में इसमें आपका Qualcomm का भी अपडेट आ जाएगा, Huawei का भी अपडेट आएगा और यहाँ पे से आपका एंड्रॉयड में भी आएगा। तो गाइस आपको वेट करना है जब तक के लिए आप इसका फ्री फीचर यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए एम टी के के लिए बहुत अच्छा टैब दिया गया है, यहाँ से एम टी के के सारे फ़ोन इसमें कर सकते हैं। और यहाँ से एप्पल का भी बहुत अच्छा यहाँ पे दिया गया है, एप्पल का अच्छा खासा आप वर्क कर सकते हैं इसमें। तो गाइस चलिए एक बार हम लोग टेस्ट कर लेते हैं इसमें फ़ोन अनलॉक होता है कि नहीं अनलॉक होता है। तो गाइस अब हम लोग यहाँ पे से टेस्टिंग करेंगे इस टूल की, ये टूल वर्क करती है कि नहीं वर्क करती है। यहाँ पे से मेरे पास एक एम टी के का फ़ोन है, इसमें हम लोग टेस्टिंग करेंगे। यहाँ पे से देखेंगे इसको फॉर्मेट करके। यहाँ पे से मैंने यहाँ पे से ये देखिए एम टी के टैब में मैं आ चुका हूँ। इसके बाद मैं क्या करूँगा, सिंपल यहाँ पे से ऑटो पे सब सिलेक्ट करूँगा। ये देखिए ऑटो ऑटो दोनों चीज़ें ऑटो पे सिलेक्ट कर दी। उसके बाद यहाँ पे से ये देखिए फॉर्मेट प्लस एफ आर पी पे क्लिक करूँगा और सिंपल स्टार्ट पे क्लिक कर दिया मैंने। ये देखिए सारी डेटा यहाँ पे से रीड कर रहा है। ये ऑटो पे सिलेक्ट हो चुका है हम लोग का। अब यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं वेटिंग फॉर डिवाइस कनेक्शन। अब हम लोग क्या करेंगे, वॉल्यूम प्लस माइनस होल्ड करेंगे अपना और सिंपल यूएसबी केबल इंसर्ट कर देंगे। यहाँ पे मैंने यूएसबी केबल लगाई, लेकिन अभी यहाँ पे सपोर्ट नहीं बना रहा है। एक बार फिर देख लेते हैं। कुछ कुछ फ़ोनों में ये होता है कि आपका वॉल्यूम प्लस माइनस से आपका अपना फ़ोन कनेक्ट होता है। कुछ फ़ोन में ऐसा होता है कि आपका खाली वॉल्यूम अप दबाने से कनेक्ट होता है। कुछ का ऐसा होता है वॉल्यूम माइनस से आपका कनेक्ट होता है। कुछ का कोई बटन दबाना नहीं पड़ता तब भी आपका कनेक्ट हो जाता है। यहाँ पे से मैं कर चेक कर लेता हूँ, वॉल्यूम प्लस होल्ड करके देख लेता हूँ। ये देखिए वॉल्यूम प्लस होल्ड मैंने किया तो यहाँ पे फ़ोन कनेक्ट हो गया। ये देखिए ब्रूम मोड कनेक्टेड। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए सक्सेसफुली यहाँ पे सारी कोडिंग रन हो रही है। इसका मतलब ये टूल आपकी हंड्रेड परसेंट वर्क कर रही है। ये देखिए फॉर्मेट ओके, ये देखिए ये आपका ये देखिए अनलॉकिंग इसमें डन हो चुकी है। तो गाइस बहुत से लोगों को प्रॉब्लम आती है, वेटिंग फॉर डिवाइस दिखाता है, प्रोसेस कंप्लीट दिखाता है, तो वो प्रॉब्लम आपकी ड्राइवर की वजह से होती है। जो ड्राइवर यूएसडी के ड्राइवर होती है वो सब आपको इंस्टॉल करना होगी, तब आपकी वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। एक बार में आप अपना फ़ोन अनलॉक कर लेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको कोई भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। आप इस टूल से आप अपना जो भी फ़ोन है आप अनलॉक कर सकते हैं। आगे आने वाले फीचर में आपको यहाँ से Qualcomm के लिए भी अपडेट मिल जाएगा और यहाँ पे से Huawei फ़ोन के लिए भी आपको फ्री अपडेट मिलेगा। ये देखिए sorry it is available in paid version, ये अभी आपका पेड वर्जन में फ्री आपका आगे आने वाले टाइम में आपका हो जाएगा।